Hello everyone, very very good morning. कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सब बिल्कुल अच्छे होंगे और बहुत खुश होंगे। आप सभी का आपके अपने चैनल S.K Vlogs में बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले आप सभी को मेरी प्यार भरी राधे राधे। आप सभी के लिए अपने श्यामा श्याम के श्री चरणों में प्रार्थना करती हूँ कि प्रभु आप सभी को अच्छा स्वास्थ्य दे और आप सभी की सारी मनोकामनाएं पूरी करे। अभी सुबह की पूजा आरती हो गई है, श्यामा श्याम का भोग भी लग गया है और ये देखिए आज मेरे श्यामा श्याम कितने सुंदर लग रहे हैं। आज दोनों ने बिल्कुल न्यू ड्रेस धारण की है और ये दोनों की ड्रेस मैंने अपने हाथों से तैयार की है। मेरे श्यामा श्याम देखिए कितने सुंदर लग रहे, बहुत प्यारे लग रहे हैं। तो आप सब भी मेरे श्यामा श्याम का दर्शन करके और इनके चरणों में राधे राधे लिखकर अपनी हाजिरी भर लीजिए। और अभी मैं अपना थोड़ा सा मशीन का काम कर रही हूँ। वैसे सर्दियों में मैं सिलाई का काम नहीं करती हूँ, लेकिन वो कहते हैं ना, हमारे हरियाणा में एक कहावत है कि फटे हुए को ठीक ना करे और रुसे हुए को यानी रूठे हुए इंसान को मनावे नहीं, तो ऐसे काम नहीं चलता, घर गृहस्थी बिगड़ जाती है। तो मैं वही काम यहाँ पर कर रही हूँ। ये विशाल के पापा जी की दो गर्म पजामी हैं और इनकी लास्टिक जो है ना बिल्कुल ढीली हो गई थी, तो नई इलास्टिक मैंने मंगवा ली है और वो इलास्टिक मैं इन गर्म पजामियों में डाल रही हूँ। वैसे ये बिल्कुल न्यू है, कहीं से भी कुछ नहीं बिगड़ा है, बट इनकी इलास्टिक जो है ना वो थोड़ी सी लूज थी, तो लूज इलास्टिक भाई पहनी नहीं जाती। तो मैंने सोचा कि चलो एक बार मशीन रख लेती हूँ और इनमें इलास्टिक डाल देती हूँ। वैसे तो ये बिल्कुल ठीक है, इलास्टिक डल जाएगी तो अभी ठंड भी काफ़ी बढ़ गई है और पहनने के काम आ जाएगी। और अभी ये इलास्टिक डाल के और मशीन को तो फिर मैं वापस पैक करके रख दूँगी, क्योंकि मशीन का अभी मैं कोई काम करने वाली नहीं हूँ, क्योंकि सर्दियों के दिन होते हैं बहुत छोटे-छोटे, कुछ बुनाई का काम हो जाता है, कुछ घर के भी बहुत ज़्यादा काम होते हैं, तो टाइम निकालना मुश्किल होता है। मुझे जो भी अपने सिलाई करनी होती है, सूट सिलने होते हैं, कोई पायदान बनाना होता है, या जैसे अपने लाला की ड्रेस तैयार करनी हो गर्मियों वाली, तो वो फिर मैं गर्मियों में ही करती हूँ। अभी तो सर्दियों में ही टाइम निकाल के ही कुछ नीटिंग का काम करना पड़ता है। और अभी कई दिन में बनी है लाडली लाल की, मैंने जो आज ड्रेस पहनी हुई ना, ये ड्रेस तैयार की है नए साल के लिए। अभी नया साल आने वाला है, आप सभी को एडवांस में ही नए साल की बहुत बहुत शुभकामनाएं। आने वाला नया साल आप सभी के जीवन में ढेर सारी खुशियां लेकर आए, आप सभी का जीवन मंगलमय हो और भक्तिमय हो, क्योंकि प्रभु की भक्ति के बिना चाहे कुछ भी हो जीवन में मंगल नहीं होता है। इसलिए मैं यही प्रार्थना करती हूँ कि आप सभी का आने वाले नए साल में जीवन मंगलमय हो और भक्तिमय हो। तो वही लास्टिक डालने में है ना, जैसे पैरों वाली मशीन होती है ना, उसमें थोड़ा आसानी हो जाती है, जैसे पैरों से मशीन चलती रहे और दोनों हाथों से काम हो जाता है। और अभी एक हाथ से मशीन भी चलानी है और इलास्टिक डालते टाइम इसको पीछे की तरफ़ थोड़ा खींचना पड़ता है, नहीं तो इलास्टिक पर मशीन चलती नहीं, क्योंकि प्लास्टिक को थोड़ा आगे खींचना पड़ेगा, मशीन चला के फिर उसको बाद में पीछे की तरफ़ भी थोड़ा पुश करना पड़ेगा, तब वो लास्टिक डलती है। और कई बार ये सोचती हूँ कि मैं इस वाली मशीन पे पैर रखवा लेती हूँ, फिर सोचती हूँ मुझे इतना काम तो करना नहीं होता है, साल भर में अपने कुछ सात आठ सूट एक बार सिलने होते, मशीन रखती हूँ, आठ दस दिन में सारा काम मशीन का हो जाता है, बस इतने के लिए क्यों फालतू का खर्चा बढ़ाया, बस ये सोच के मैं रह जाती हूँ। और ये भी है कि हमारे सोचने से कुछ नहीं होता, हर काम का एक समय होता है, जब बिल्कुल सही समय आता है ना, ना चाहते हुए भी वो काम अपने आप हो जाता है ऑटोमेटिक। तो बस अब यही है कि जब तक चल रहा है चला रही हूँ, जब कभी ज़्यादा ज़रूरत पड़ेगी, समय आएगा तो हो जाएगा। तो वही अभी इलास्टिक जो है लगभग डाल दी, तो मैंने इसमें इलास्टिक डाल के तीन चार सिलाइयाँ लगाई, मतलब तीन लगाई हैं, जैसे एक किनारी पे ऊपर हो गई, एक नीचे हो गई और एक बीच में हो गई। तो तीन सिलाइयाँ मैंने इसमें लगा दी हैं। और ये कुर्सी पर कपड़े भी पड़े हैं, प्रेस भी करनी है, बट आज नहीं करूँगी, कल देखूँगी, क्योंकि एक दिन में सारे काम होते नहीं हैं, दिन में बहुत सारे काम करने हैं। तो लो देखिए इलास्टिक डल चुकी है और अभी एक में मैंने पहले डाल दी थी, ये दूसरी थी, इसमें भी डल गई है। अब मशीन को पैक करके रख देती हूँ, गर्मियों में संभालूंगी, गर्मियों में जो काम करना होगा फिर बाद में निकाल लूँगी। तो बहनों आज तो ये छोटी सी वीडियो बनाई है, आप सभी को मेरी प्यार भरी राधे राधे। आप सब खुश रहिए, अपना अपना ध्यान रखिए। मिलते हैं अगली वीडियो में। और आप सबको एक बार फिर से नए साल की, क्योंकि नया साल आने ही वाला है, 25 दिसंबर को मैं ये वीडियो बना रही हूँ और 26 को आप सबको मिलेगी, तो यानी नया साल आने वाला है। आप सब खुश रहिए और अपना अपना ध्यान रखिए।